साथ्यों नमस्कार, मुझूद है आपके सामने विसेश सिरीज जिसके जाट उसके ठाट का छटा भाग लेकर आज बात होगी राजिस्थान में किसान राजनीति का केंदर कहे जाने वाले सेखावटी की आज बात करेंगे सीकर लोकसवा की सेखावटी में सीकर लोकसवा छेतर का अपना येक अलग महत्व है देश में सैनिकों और वीरों की भूमी होने के साथ ही सिक्षा के छेतर में भी अपनी अलग पहचान रखने वाला या जिला है यह वह लोकसवा छेतर है जिसने देश में जाट राजनीती को नए आयाम दिये तो वहीं यहां की राजनीती में पनपे कई निता देश के उच्पदों पर पहुँचे हैं कि इनमें भारत के भूद पूर्व उपराश्पती और राजिस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री भैरोव सिंग सेखावत पूर्व उपरधान मंत्री चोधरी देविलाल और लोकसवा अज्यक्स चोधरी बलराम जाकरशरी के निता सामिल है तेश की फूर्व राश्पती पृतिवाद देवी सिंग पाटिल भी सीकर जिले की बहुँ है सीकर लोकसवा से चुन कराए सान सदों में दस सदस्य सीकर जिले से बाहर के व्यक्ति रहे हैं और दूसरे राज जैसे भी कई बड़े ने ताउनेज धर्की पराकर चुनाव लड़ा 1999 की सीकर रैली में ही प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजपई ने राजिस्थान में जाटों के आर्क्षिंट की घोशना की थी और लंबे समय से कॉंग्रेस का एक पारंपारिक बोट बैंक माने जा रहे जाट समाज को अपने पाले में खीचने में सपल रहे देश के बड़े वेवसाईयों में सुमार, बजाज, गोइंका और विडला परिवार भी सीकर से ही संबंद रखते हैं वीरता की बात की जाए तो पर्थम विशु यूद में सिखावटी छेतर से कुल 14,000 से अधिक किसान इस यूद में सामिल हुए जिसमें 200 से अधिक वीर जवानों ने वीर गती को प्राप्त किया और देश के लिए मर मिटे तो वहीं सीकर जिले में समय समय पर अपनी समस्याओं के लिए यहां के किसानों का विद्रूही से राजिस्थान में किसान राजिनिती का केंद्र वजाता है अजादी से पूरू सन 1935 में बड़े हुए लगान के विरुद हुए सीकर किसान आंदोलन में यहां के जाट किसानों की वीरता की गूल पूरे देश में सुनाई रिती है जिसे राजिस्थान के पठ्थे करम में विसामिल किया गया है 25 अपरैल 1934 को सीकर के कट्राथल में उस दोर की सबसे बड़ी महिला संभेलन का आयोजन किया गया पृसासन द्वारा लगाए गए धारा 144 के बावजूद भी हजारों की संख्या में महिलाएं इस महिला सबा में इस सले ने पहुची जिसकी अद्धिशता जिले की किसोरी देवी ने की थी ऐसा बताया जाता है कि किसी भी परिस्तिती से निवटने के लिए महिलाएं अपने बालों में गंडासी भी छिपा कर लाई थी 25 अपरैल 1935 को गाओं कुंदन में लगान लेने आए दस्ते को यहां किये प्रद महिला धापी देवी ने लगान देने से मना कर दिया उसके बाद हुए संघर्ष में यहां चार किसानों की सहादत हुई तो वहीं 175 से ज़्यादा किसानों की जरफ्तारी हुई इसका परिणाम यह हुआ कि यहां के सासप को देश निकाला दे दी गया तो बाद में जाटू की ही एक पंचैत ने उसे यहां पुने स्थापित किया सीकर के वर्तमान सांसर्थ सुमेदानन सास्त्री द्वारा जाट बोर्डिंग सीकर के संदर्व में दिये गए सर्मनांक बयानतियों जैसे लोगों में उनका काफी वियोध लेकने को मिल रहा है आपको बता दें कि जाट बोर्डिंग सीकर की स्थापना फरवरी सन 1943 में बसंत पंचमी के दिन सीकर रेलवेश्टेशन के पास 12 बीगे जमीन से हुई थी सुरुवात में हैं सिर्फ 15 कमरे और दो रसुई के साथ किसान मसीह सर्चुटुराम ने जाट पोस्टल का उद्गाटन किया था चौदरी हरी सिंग बुर्डक और चौदरी इस्वर सिंग भामु की इसकारे में महतपून भूमी का रही यह दोनों 31 दोरान चल रहे किसान अंदोलन में भी सक्रिय भूमी का निभा रहे थे सीकर लोगसवा एक जाट बहुन सीट है यहां जाट मत्ताओं की एक बड़ी संख्या है यहां कुल 17 बार चुनाव हुए हैं जिसमें 11 बार जाट प्रत्याशी ने जीत दर्ज की है जाट प्रत्याशीयों के मध्या ही है जीकर लोगसवा में कुल मत्ताओं की संख्या 22 लाख है जिसमें जाट मत्ताओं की संख्या 7 लाख से भी अधिक है यहाँ पौने दो लाख राजपूत, धाई लाख मुसलिम, एक लाख ब्रामन और चार लाख दलित मद्दाता भी इसी पर सामिल है आपको बता दें नहरा, पूनिया, मील, खीचड, फिलानिया, रनवा, मून, महरिया, काजल, इत्यादी, जाट समाज के मुख्य गोत्र सीकर जिले में हैं इन गोत्र के जाटो की संख्या सीकर जिले में अच्छी दातात में हैं सीकर लोकसवा छेतर में आठ विधान सवा छेतर सामिल हैं जिसमें सीकर जिले की साथ विधान सवा, दोध, सीकर, दातारामगड, खंडेला, नीमका थाना, स्रीमादोपूर वे एक विधान सवा, चोमू, जैपुर जिले से सम्मिलित की जाती है सीकर लोकसवा सीट पर सन 1952 में रामराजय परिशद के नंदलाल सर्मा ने बजाज इंडस्ट्री के कमल नेम बजाज को फरा कर पहली बार हैं से जीत दर्ज की तो दूसरे चुनाओं में 1957 और तीसरे चुनाओं 1962 के चुनाओं में भारतिय राष्ट्य कांग्रेस के रामेश वर टांटिया ने लगाता रहां से दो बार जीत दर्ज की 1967 के चुनाओं में भारते जनसंग के गोपाल साबू नहां से जीत दर्ज कर सांसद बने तो साल 1971 के चुनाओं में भारते राष्टे कॉंग्रेस के स्री कृष्ण मोदी नहीं यहां से जीत दर्ज की अमर्जेंसी के बाद हुए साल 1977 के चुनाओं में जन्ता पार्टी के जगदीश प्रसाद माथुर नहां से एक तरफा मुकाबले में सांदार जीत दर्ज थी फिर आया साल 1980 जद्याट बहुल डेश सीट पर पहली बार जाट प्रत्याशी की जीत हुई 1980 के चुनाओं में जन्ता पार्टी सेकूलर से लड़ रहे किसानों के बड़े निता चौधरी कुमभारा मार्य जी में भावतियराश्टे कांगरेस के प्रत्याशी स्रीकृष्ण मोदी को 34132 वोट के बड़े अंतर से यहां पर सिकस जी और पहले जाट सांसत के रूप में सी लोगसभा के चुनाओं भी नहीं हुए तो उस समय के लोगसभा के अध्यक्ष्ट और फिरोजपूर से वर्तमान सांसत रहे चोधरी बल्राम जाखड़ने 1984 का चुनाओ राजिस्थान के सीकर से आकर लड़ा पार्टी की तरफ से तर्क गिया गया कि एक तो उनकी जड़े राजिस्थान में हैं दूसरा सीकर एक जाट बहुले छेतर है और उनसे बहतर दूसरा कोई उमिदवार नहीं हो सकता ऐसी परिस्थितियों में प्रधान मंत्री की मौत के बाद पूरे देश में उबजी सहनुबूती की लहर हुए जाखड़ साब की लोग प्रित्या की वज़े से 1984 के चुनाओं में भारते राश्टे कॉंगरेस के प्रित्याशी चोधरी बल्राम जाखड़ जी ने यहां भा चुनाओं में उतरने से ही यह सीट सबसे ज़्यादा शर्चित रही समय चौधरी देविलाल हर्याना के मुख्य मंतरी थे तो चौधरी बल्राम जाखड़ लोग सभा के अदेट्स थे इन दोनों दिगजाट नेताओं के बीच चुनाओं मुकाबला होने से ही है चुनाओं सबसे ज़्यादा चर्चित बन गया था दोनों नेतार रिस्ते में रिस्तेदार थे और चुनाओं परिनाम में जीजा की हार हुई और उन्हें हराने वाले रिस्तेदार चौधरी देविलाल देश के उप्रधान मंतरी बने इस चुनाओं में चौधरी बल्राम जाखड़ ने कॉंग्रेस के प्रत्याशी तो वहीं चौधरी देविलाल ने ज बिहारी बाजपई भी सीकर आए और चोधरी देविलाल के लिए जम कर वोट मांगे इस कारण भी सीकर सीट ज्यादा चर्चा में आई इससे पहले चोधरी बल्राम जाखड ने दावा किया था कि कोई उन्हें यहां आकर चुनाव नहीं हरा सकता इस चुनोती को चोधरी देविलाल ने स्विकारा और कहा कि जहां से आप चुनाव लड़ना चाहें मैं वहीं चुनाव लड़ूँगा और सीकर से चाहें तो सीकर या फिरोजपूर से चाहें तो वहां भी चुनाव लड़ूँगा और हराऊंगा वैं उनके सामने चुनाव सीकर में चोधरी देविलाल जी ने चोधरी बल्राम जाखड को 46,756 वोट से हराया और रोह तक में उन्होंने चोधरी हरिदवारी लाल को सिकस दी तो वहीं फिरोजपूर में वह निर्दल्य प्रतियाशी ध्यान सिंग से चुनाव खार गए फ्रोजपूर में चोधरी देविलाल तीसरे स्थान पर रहे ऐसा बताया जाता है कि फ्रोजपूर में किसानों में उनके प्रती दिवानगी इस कदर थी कि ठेली पेड़ पर इतनी भीड जमा हो गई कि चोधरी देविलाल का हेलिकोप्टर नहीं उतर सका उस समय चोधरी देविलाल जी के लिए एक नारा मशूर हुआ था ताओ पूरा तोलेगा लाल किले पर बोलेगा हलाकि बाद में ताओ के नाम से विख्यात हुए चोधरी देविलाल ने लाल किले से बोलने से इनकार कर दिया और उन्होंने परधान मंतरी पद लेने से भी म चुनाओं में भारते राष्टे कांग्रेस के चोधरी बलराम जाक्र ने यहां भारते जन्ता पारटी के हरलाल सिंग खर्रा को 110,685 के बड़े अंतर से हरा कर जी दर्ज की ओर सीकर से दूसरी वारत्षान से चुने गए 1996 में भारते राष्टे कांग्रेस के चोधरी हरी सिंग ने यहां भारते जन्ता पारटी के प्रत्यासी चोधरी सुभास सिंग महरिया को 38009 वोट से हरा कर शांदार जी दर्ज की उसके बाद हुए साल 1998 के चुनाओं में भारते जन्ता पार्टी के प्रत्यासी चोधरी सुभास महरिया ने यहां कॉंग्रेस के मुझूदा सांसर्थ चोधरी हरी सिंग जी को 41,332 वोट के बड़ेंतर से हराया साल 1999 के चुनाओं में भारते जन्ता पार्टी के चोधरी सुभास महरिया ने यहां कॉंग्रेस के वरिष नेता और पूर्व लोकसबात देख चोधरी बलराम जाखड को 28,173 वोट से हरा कर दूसरी बारसांसर चुने गए और साल 2004 के चुनाओं में भारते जन्ता पार्टी के पत्याशी सुभास महरिया ने इस बार कॉंग्रेस के चोधरी नरायन सिंग को 54,683 वोट के अंतर से हरा कर जीती हैट्रिक लगाई साल 2009 के शुनाओं में परिश्चितियों में बदला हुआ और भारते रास्टे कांग्रेस के चोधरी महादेव सिंग खंडेला ने बीजे पी के हैट्रिक मैन सुभास महरिया को 1,49,426 के बड़े अंतर से हराया जिसका इनाम उन्हें केंदर में मंत्री के रूप में भी मिला साल 2014 की मोधी लहर में भारते रास्टा पार्टी ने इस बार चोधरी सुभास महरिया का टिकेट काट कर स्वामी सुमेदानन सरस्वती को अपना उमीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने चोधरी प्ताप सिंग जाट को उमीदवार चुना ऐसी परिस्थितियों में चोधरी स सुभास महरिया ने बागी होकर चुनाव लड़ा और कुल 1,888,841 वोट हासिल किये और तीसरे इस्थान पर रहे भारते रिंदा पार्टी के सुमेदानन सरस्वती नेया कॉंग्रेस के प्ताप सिंग जाट को 2,34,196 के बहुत ही बड़े अंतर से चुनाव हरा दिया और सा चुनाव लड़ा भारते जंता पार्टी के प्तियाशी सुमेदानन सरस्वती ने कॉंग्रेस के सुभास महरिया को 2,97,156 के बड़े अंतर से हरा कर जीत दर्ज की और दूसरी बार सीकर लोकसभा से सांसर चुने गए कुल विलाकर सीकर लोकसभा पर हुए 17 चुनाव में 11 बार जाट समाज के प्तियाशी ने ही जीत दर्ज की और 1984 साल से जाट सांसरी सीकर लोकसभा से चुना जाता है और इस बार भी जो मुख्य मुकावला है वो जो जाट प्रत्याशी के बीच है जहां भाजबा ने अपने दो बार के मौजुदा सांसर स्वामी सुमेध अनन सरस्वती पर भरोसा जाता है तो वहीं इंडिया गठवंदन में है सीट कॉंग्रेस ने लेक्ट बिंग पार्टी सी पीम के लिए छोड़ी है और सी पीम ने यहां प्रत्याशी बनाया है कामरेड अमरा राम को अमरा राम मूल लूप से सीकर के मून वाड़ा गाउं के रहने वाले हैं उन्होंने अपने राजनितिक जीवन की सुरुवात सन 1989 में सीकर के SK कोलिज में अद्यक्स का चुनाव जीत करकी साल 1983 में अपनी ग्राम पंचायर मून वाड़ा के वहसर पंच रहे साल 1993, 1998 और 2003 में बहुत विजान सवा चितर से विदायक रहे साल 2008 में उन्होंने सीकर की दाताराम गड़ सीट से विजान सवा का चुनाव लड़ा और जीते आपको बता दें कि कामरेड अमरा राम सीकर लोग सवा से लकातार चुनाव लड़ चुके हैं अमरा राम खिसानों और जनता से जुड़े मुद्दों से लकातार अंदोलन में सक्रे रहे हैं 2017 में किसानों दोवारा 11 सूप्रियम आंगों को लेकर एक बड़ा अंदोलन राजिस्थान में हुआ जिसका नेतरत भी अमरा राम ने किया संगर्श के प्रतीक कामरेड अमरा राम के बारे में किसी और वीडियो में विस्तार से सर्चा करेंगे लेकिन फिलहाल बात 2024 के सुनाव की दोनों ही पार्टियों ने अपने प्रत्यासी घुषित कर दिये हैं और दोनों ही प्रत्यासी के बीच काड़ा संगर्श देखने को उस बार मिलने वाला है इसी बीच बीजेपी प्रत्यासी द्वारा सीकर जाट बोर्डिंग के लिए गई टिपनी से जाट समाज में रोस है वीडियो में बीजेपी प्रत्यासी को कहते हुए सुना जाता है कितने बदमास बुंडे पैदा हुए है उनका उत्पादन प्रेक्टरी जाट बोर्डिंग है संसकार विहीं जितने लोग पैदा हुए है उनका सारा उत्पादन यहीं से हुआ है वीडियो वाइरल होने के बाद जाट वोर्डिंघ हाउस के संस्थान ने प्रेश वारता कर मुझूदा सांस बोर्डिंघ को लेकर टिप निकी है उसकी संस्थान कड़े सब्दों में निंदा करता है सुमेधनन सर्चुती के जाड़ बोर्डिंग के प्रती इस विवादित बयान पर जाड़ बोर्डिंग संस्थान ने अपत्ती जताई है यह संस्था पूर तेगर राजनितिक संस्था है इस संस्था से निकले हजारों लड़के बिभिंज सेक्टरों में काररत है और हमारा भी ऐसा मानना है कि आप सी राजनीते में समाज के सिक्षन सज्थानों को 20 में लाना समाज हित में नहीं है निताओं को इन सब चीजों से बचना चाहिए आपको क्या लगता है कौन बनेगा 2024 में सीकर का प्रदान क्या स्वामी सुमेदानन जीत की हैट्रिक लगा पाएंगे या फिर लाल लाल लहराएगा और अमरा दिल ली जाएगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दर्ज करें वीडियो चल लगे तो लाइक करें शेर करें जाट समासे जूड़ी ऐसी वीडियो के लिए जूड़े रहे हमारे चैनल जाट सुनाइटेड के साथ और अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं क्या है तो चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो अगर फिस्बूक भी एंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को फोलो करना ना भूलें चल्द मिलते हैं समास से जुड़ी ऐसी अन्य वीडियो के साथ जै हिंद जै भारत जै ज़वान जै किसान राम राम